सब्सक्राइब करें मेक जोग हंटर चैनल को जिससे हमारी वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचे बुली बुली योफो की तलास में छोटियो एलियन की बताय हुँ जगा की और निकल जाते हैं जैसे ही सब वहां पहुंचते हैं योफो के पास एक बड़ा सैतान खड़ा होता है हम ये जंग हार जाएंगे क्योंकि इस केरिटियर के राज तुम ही को पते हैं सारे तब ही बुली दोड़ लगा जेता है और कहता है तुम दोनों बाबा के पास जाओ योफो लेकर तब तक मैं इस सैतान से निपड़ता हूँ और उसे योफो से दूर लेकर जाता हूँ गुली सैतान को चक्मा देने के लिए निकल जाता है और उसे जाकर चिड़ाता है जिससे सैतान देखकर बहुत जाता गुस्से में आ जाता है तब ही सकेरी टीजर का सैतान गुली का पीछा करने लगता है और उसे जंगलों तक दोड़ाता है इधर अपने गुली और छोटू एलियन यॉफो में बैठ जाते हैं और इधर आखिर कार बुली सैटान के कब्जे में आ जाता है और सैटान उसे एक पंच देकर जमीन में लेटा देता है जिससे बुली जमीन पर बेहोस हो जाता है गुली बुली के हालत देख बहुत जादा दुखी हो जाता है तबी छोटू एलियन कहता है योफो चलाओ नहीं तो सब मारे जाएंगे बुली योफो स्टार्ट करता है और योफो चलना सुरू हो जाती है लेकिन गुली गुली के हालत देख बहुत जादा दुखी हो जाता है गुली गुस्से में कहता है सब का बदला लूँगा बुली सौन, टाइगर बॉम, नायरा, जंडू, चाचा सब का बदला किसी को नहीं छोड़ूँगा मैं छोटू एलियन बोला चाबे निकालो गुली दर्वाजा आ गया है तब ही गुली चाबी लगाता है और दर्वाजा खूल जाता है तो दोस्तों क्या होगा आगे की स्टोरी में गुली बाबा को लेकर आपाएगा की नहीं और क्या इस केरिटी रखर राज सारे दुनिया में हो जाएगा वो इस दुनिया को बचाएंगा ही एक नि अब आगे की स्टोरी देखते हैं अरे ये क्या सेहर में तो एलियन का हमला शुरू हो चुका है और ये क्या ये तो सबको फ्रीज कर दे रहे हैं पूरे सेहर में एलियन ही गूम रहे हैं सारे सेहर में एलियन ही एलियन है और यहां तो इसकेरीडियर ने अपने खतरनाक ड्रैगन के साथ एंट्री मार ली है अब मुझे तो लगता है गुली गुली अभी तक बाबा के पास नहीं पहुँचे अब क्या होगा साहरवालों का लगता है सब मारे जाएंगे कोई नहीं बचेगा अरे यह तो गुली और छोटू एलियन का योफो लगता है इतने सारे एलियन को देखकर यह दोनों घबरा चुके हैं आखिर कैसे लड़ेंगे इतने सारे एलियन से और अपने सहर को कैसे बचा है और तो और इन्हें बुली सौन और जंडू चाचा के बेटे टाइगर बॉम को भी बचाना है और एलियन भी लगतार आते ही जा रहे हैं इस पॉर्टल को जल्द से जल्द बन करना होगा नहीं तो काफी देर हो जाएगी अरे ये क्या बाबा तो यहाँ एलियन की दुराई सुरू कर चुके हैं और लाइन से सब को पटक पटक कर फेक रहे हैं बाबा तो रुखने का नाम ही नहीं ले रहे हैं और तो वो योफो की गन से भी नहीं डर रहे हैं बाबा के सामने आत्त कोई नहीं टिका है और दोर बाबा को देखकर अपना गुली भी जोष में आचुका है और वो भी एलियन को पटक पटक कर मार रहा है और छोटु एलियन भी इधार रुखने का नाम नहीं ले रहा और वो योफो से धड़ा-धड़ गुली चला कर एलियन को चुन-चुन कर मार रहा है एलियन तो ही तीनों के सामने टिक ही नहीं पा रहे है लगता है सहर में एलियन का सफाय हो जाएगा और ये क्या गुली का तो एक्सेंट मोड शुरू हो चुका है और वो उड़ उड़ कर एलियन को मार रहा है और अपना छुटू एलियन भी किसी से कम नहीं है वो भी एलियन्स को धड़ा-धड़ मार रहा है अब तो सब का सामना हो चुका है लेकिन इन्हें स्केली डियर से कौन बचाएगा जो कि सबसे खटरनाक है ये तो देखने में भी भयानक लगती है और इसके पास जो त्रिशूल है वो भी बहुत पावरफूल है पता नहीं गुली गुली और बाबा कैसे इस से लड़ पाएंगे और इसकेली डियर ने बाबा को देख लिया है और बाबा ने भी स्केरिट इयर को देख लिया है बाबा नीचे से आ रहे है और स्केरिट इयर से उड़ उड़ कर आ रही है अरे ये क्या ये तो हद हो गई स्केरिट इयर का सबसे खतरनाक राक्सेद भी स्केरिट इयर के साथ आ रहा है अब बाबा का पता नहीं क्या होगा बाबा इन दोनों से लड़ पाएंगे की नहीं जिसने पूरे सहर को कबजा कर लिया है क्या बाबा उनसे लड़ पाएंगे इसकेरिटियर भी दोनों साथ में हमला करने जा रहा है अर ये क्या बाबा ने अपना एक्स्ट्रीम मोड वाला तलवार निकाल दिया है और इसकेरिटियर को मारने निकल पड़े हैं बाबा पूरे गुसे में अपने तलवार को लेकर इसकेरिटियर को और उसके मॉन्स्टर को मारने निकल पड़े हैं और यह क्या बाबा ने इसकेरिडिजर के ड्राइगन को अपने तलवार से काट दिया और मॉंस्टर को भी अपने पाबर फूल तलवार से दो बार में ही मार कर गिरा दिया और यहां तो इसकेरिडिजर का सैतान तो मर गया लेकिन उसकी अकड़ भी भी नहीं गई वो अभी भी बाबा से लड़ना चाहती है और उसने बाबा को ललगार दिया है कि बाबा आए और मुझे लड़ाई करे और अपने बाबा भी तयार है और बाबा भी इसकेरिटियर के जान निकालने के लिए दोड़ पड़े है बाबा में काफी गुष्सा है और यहां इसकेरिटियर के बचना बहुत मुस्की लगता है क्योंकि बाबा के पास जादू ही तलवार है और उसने इसकेरिटियर को मार कर गिरा दिया है तो दोस्तों यह स्टोरी यहां समाप्त होती है इस स्टोरी को बहुत सेयर करे बहुत शेयर करें और बहुत प्यार दे जैनल को सबस्काइब करें जो इस प्रकार है हम ऐसे 10 बिनर्स का वीडियो के अंद में नाम लेंगे और उसका एक अच्छा हाला कमेंट दिखाएंगे जैसा कि आपको इसक्रीन में दिख रहा है कि हमने 6 लोगों को लिया है जिसमें आपका भी नाम और कमेंट आ सकता है और हम वीडियो के अंद में आपका नाम भी लेंगे आपको बस करना ये है कि हमारे मेक चोग हंटर चैनल को सब्सक्काइब करें फिर वीडियो को लाइप करें और अपना एक अच्छा सा कमेंट डाले जिसे हम पसंद कर लिए धन्यवाद